नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। देश में एक साल से यूँ कहें कि आज़ाद भारत के इतिहास में ये पहला ऐसा आनंद- आंदोलन होगा किसानों का जो एक साल तक चल रहा है, एक सालों से चल रहा है, तक नहीं क्योंकि अभी भी चल ही रहा है। कल मैं गाजीपुर बॉर्डर से आया, वहाँ पे जो टिकरी बॉर्डर और गाजीपुर बॉर्डर जो आपको तस्वीरें दिखाई गई कि रास्ता खाली हो गया है, ये सब जो है एक अफवाह ही है। सिर्फ पत्थरें हटाई गई हैं, लेकिन फ्लाई ओवर के नीचे का जो रास्ता है वहाँ वैसे के वैसे कीले लगाई हुई हैं, वहाँ वैसे के वैसे ही बैरिकेड्स लगे हुए हैं, तमाम चीज़ पुलिस के फौज वहीं पे हैं। और उससे पहले जब यूपी से जब एंट्री होता है तो सिर्फ मीडिया कर्मी यानी हम लोग को जाने की इजाज़त है, आम आदमी को नहीं है। तो यानी यूँ कहें कि जो आपको विजुअल्स दिखाए गए, जो आपको दिखाया गया वो बिल्कुल जो है सिर्फ एक दिखावा है, किसी का आवाजाही नहीं है। पुलिस वैसे की वैसे तैनात है। फ्लाईओवर पे तो जो सड़क है वो तो फट चुके हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या कुछ किसानों को लेकर क्या आज गुमराह किया जाता है। दूसरा, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी गोवा के दौरे पे हैं और उन्होंने वहां से ऐलान किया कर्जा, किसानों के कर्ज माफ़ी का। पंजाब का उन्होंने हवाला दिया कि किस तरह से वहाँ सब कुछ हुआ है। लेकिन अब देखना ये होगा कि एक तरफ प्रियंका गांधी महिला किसानों के साथ दिखती हैं, खदे आ, आ रही हैं और उनका समर्थन भी मिलता है। राहुल गांधी यूँ कहें विपक्ष तमाम किसानों की आवाज़ उठा रहे हैं, गोवा में जाकर या फिर कश-, जम्मू कश्मीर में जाकर, या फिर जब किसान कुचले जाते हैं, हरियाणा में हुआ, लखीमपुर खीरी में हुआ, तो राहुल गांधी हमेशा खड़े रहते हैं। सवाल ये है, जो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या यूपी 2022 के चुनाव में किसानों का साथ राहुल गांधी को मिलेगा, किसानों का साथ कांग्रेस को मिलेगा, महिला किसानों का साथ प्रियंका गांधी को मिलेगा? ये बहुत बड़ी बात होगी। देखना ये भी होगा कि तमाम किसान जो अभी बॉर्डरों पे बैठे हुए हैं, जो आंदोलन कर रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी से नाराज़ चल रहे हैं और इसका फ़ायदा, किसानों का फ़ायदा कौन विपक्षी पार्टी उठाएगा, ये भी बहुत बड़ा बात रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।